बुखार कोई बीमारी नहीं है। बुखार आपके शरीर का एक समझिए कि एक एक प्रतिक्रियात्मक संदेश है कि शरीर आपके अंदर के वायरस को, बैक्टीरिया को फाइट कर रहा है और बुखार के रूप में परिलक्षित कर रहा है। बुखार सिर्फ ये साबित करता है कि आपके अंदर कुछ न कुछ मेलेडी हो रही है, कुछ गड़बड़ी हो रही है। बुखार कोई बीमारी नहीं है। बुखार शरीर का एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म मैं कह रहा हूँ, इसलिए बुखार से कभी घबराएं नहीं। बुखार अगर आ रहा हो तो तुरंत उसे पैरासीटामोल दे करके डाउन करने की कोशिश न करें। अगर हल्का बुखार है तो, ज़्यादा बुखार है तो फिर तो आपको करना ही पड़ेगा, लेकिन बुखार को आप शरीर का एक प्रोटेक्टिव मैकेनिज्म समझें। अब जहाँ तक बुखार के कारणों की बात है समझ लीजिए, बुखार के कारण जिसको हम कह सकते हैं, अगर रामायण की भाषा कहें कि हरि अनंत हरि कथा अनंता, इतने इनफाइनाइट हैं इनके कॉजेज, इतने कारण इतने ज़्यादा हैं, इतने मैनीफोल्ड हैं कि आप इसका मतलब आप एक सिंपल वायरल फीवर, सर्दी से लेकर के और कैंसर तक, ये पूरी यात्रा है, बुखार की यात्रा है। और मैं आपको बताऊं कि अभी तीन दिन पहले हमारे क्लिनिक में एक पेशेंट आए और एक वाक़या मैं आपको बता रहा हूँ। पायरेक्सिया ऑफ अननोन ओरिजिन कहते हैं, जब बुखार तीन सप्ताह के ऊपर, सारे दवाइयों के बावजूद भी बुखार तीन सप्ताह के ऊपर जाए तो उसको मेडिकल भाषा में हम लोग कहते हैं pyrexia of unknown origin, PUO. तो उसमें आपको थोड़ा ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है, आपके दिमागी जो एंटेना है उसको ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है और कई कारणों का निवारण ज़रूरी है। तो उसमें सारे कारण हमने देखा और खांसी हो रही थी, दम फूल रहा था, कोई हिस्ट्री नहीं दे रहा था, सारे जांच हो गए थे, नॉर्मल थे। हमने एक एचआईवी का टेस्ट कराया। हम जान रहे थे कि व्यक्ति थोड़ा बाहर रहता है, अब्रोड रहता है, हो सकता है कि कुछ उसके कभी भटक गया होगा, कभी चाल चलन में इधर हो गई होगी। तो ये सोचते हुए, जबकि उससे जब डायरेक्टली हमने क्वेश्चन किया तो वो नकार दिया, लेकिन जो हमने कराया एचआईवी हाईली पॉजिटिव था। तो आप समझ सकती हैं कि वो एचआईवी का वायरस, वो लंबे समय से बुखार आ रहा था, उसको मलेरिया, टाइफाइड, कालाजार, टीबी सब का जांच हो गया, अंत में एचआईवी निकला। तो ये है कि आपको कोविड वायरस में बुखार, सर्दी में बुखार, खांसी में बुखार, टीबी में बुखार, कैंसर में बुखार, अगर लॉन्ग कंटिन्यूड फीवर है तो आपको कैंसर के बारे में भी सोचना पड़ेगा, अगर उम्र कुछ ज़्यादा है तो। तो पैरासिटिक डिजीज हो गया, वायरल डिजीज हो गया, बैक्टीरियल डिजीज हो गया, मलिग्नेंट डिजीज हो गया, एचआईवी हो गया, सब में बुखार हो सकता है। तो बुखार जब हो जाए तो आपको, और थोड़ा सा लंबा खींच जाए तो आपको इन सारे कारणों के प्रति आपको सजग रहना होगा, एक अच्छे चिकित्सक से सलाह के बुखार के कारणों का निवारण करना होगा।
जी, तो डॉक्टर साहब, ये तो आपने बता दिया कि बुखार अगर लंबे समय तक रहता है तो ये सारी चीज़ों के बारे में सोचना चाहिए, लेकिन अभी जैसे मौसम में बदलाव देखा जा रहा है तो दो तीन दिनों के लिए बुखार रह जाता है, कभी-कभी ज़्यादा धूप में रहने की वजह से भी बुखार हो जाता है, तो इन सब सिचुएशंस में बुखार को कैसे हैंडल करें?
एक बहुत ही माकूल प्रश्न आपने किया है।
आजकल जो एक एक धड़ल्ले से परंपरा चल पड़ी है, गांव के क्वैक से लेकर के हमारे कुछ क्वालिफाइड प्रैक्टिशनर तक, कि जहां पहला दिन बुखार हुआ कि एंटीबायोटिक शुरू हो गया, वो चाहे एजिथ्रोमाइसिन हो, चाहे एमोक्सिसिलिन हो, चाहे कोई एम्पीसिलिन हो, एंटीबायोटिक शुरू हो गया, मरीज भी संतुष्ट हो जाता है और डॉक्टर भी संतुष्ट हुए कि चलो एंटीबायोटिक हमने दे दिया। ये इतना खराब चलन है सौम्या जी कि पूरे पूरे समाज में, पूरे विश्व में antibiotic resistance, multi drug antibiotic resistance इस इस तेज़ गति से बढ़ रहा है कि अंत में आप देखिएगा कि कुछ दिनों के बाद व्यक्ति बीमारी से नहीं मरेगा, ये ड्रग रेसिस्टेंस से मरेगा। तो ड्रग रेसिस्टेंस से बचाने के लिए एंटीबायोटिक जो हमारा सबसे अहम हथियार है, हमारा ए के फोर्टी सेवन, ए के फिफ्टी सिक्स वही है, और उसको हमने शुरू में चला दिया। जहां लाठी चार्ज की ज़रूरत थी वहां आपने ए के फोर्टी सेवन चला दिया, गोली चार्ज कर दिया। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि किस भीड़ पर, किस भीड़ को आमादा होने पर हमको लाठी चलाना है कि गोली चलाना है। तो कभी भी 3 दिन के बुखार में, 4 दिन के बुखार में, खास करके 3 दिन के अंदर का अगर बुखार है तो उसमें एंटीबायोटिक का लगातार बेवजह सेवन न करें। मेरी आपसे यही गुजारिश है, और गुजारिश आपसे नहीं है बल्कि समाज से गुजारिश है।
जी।